द्वादशह पाठह, फालम पतती, प्रथमह पूरुशह इस पाठ में हम क्रमशह प्रथम पूरुश एक वचनम, द्वी वचनम एवं बहु वचनम के करता के साथ प्रयुक्त होने वाली क्रियाओं के माध्यम से बने छोटे-छोटे वाक्यों का अध्ययन करेंगे सिर्फ प्रथम पूरुश में ही करता के रूप लिंगों के अनुसार अलग-अलग होते हैं लिंग कोई भी हो, क्रिया हमेशा समान होती है जैसे बालकह गच्छती, बालिका गच्छती, तथा मित्रम गच्छती विशेशह, करता एवं क्रिया के पूरुश तथा वचन सदा एक ही होते है यदि करता के पूरुश और वचन क्रिया में प्रयुक्त नहीं किये जाते तो वाक्य सर्वथा अशुध होता है यह बात आगे आने वाले सभी वाक्यों पर लागू होगी संस्कृत वाक्यों के करता संग्या या सर्वणाम होते है आए अब हम वचना नुसार प्रथम पूरुश के करता एवं क्रिया से बने वाक्यों की रचना को तालिका द्वारा समझें करता लिंगम एक वचनम द्वी वचनम बहु वचनम संग्या, पुल्लिंगम, बालकह, बालकव, बालकाह, स्त्रीलिंगम, बालिका, बालिके, बालिकाह, नपुन्सक लिंगम, फलं, फले, फलाने सर्वनाम, पुल्लिंगम, सह, एशह, अयम, तव, एतव, इमव, ते, इते, इमे स्रीलिंगम, सा, एशा, इयम, ते, एते, इमे, ताह, एताह, इमाह नपुन्सक लिंगम, तत, एतत, इदम, ते, एते, इमे, ताह, एताह, इमाह, एक वचनम, पुल्लिंगम, बालकह, पठती, सह, पठती, एशह, पठती स्त्रीलिंगम, बालिका, पठती, सा, पठती, एशा, पठती, नपुन्सक लिंगम, फलं, पठती, तत, पठती, एतत, पठती नप्रीतह गच्छती, सह गच्छती, एशह गच्छती, अयम गच्छती, महिला पच्छती, सा पच्छती, एशा पच्छती, इयम पच्छती, चक्रम ब्रहमती, तत प्रहमती, एतत प्रहमती, इदम ब्रहमती द्विवचनम पुलिंगम अश्वव धावतह तव धावतह एतव धावतह एतव अश्वव धावतह स्त्रीलिंगम गाई के गायतह ते गायतह एते गायतह नपुन्सकलिंगम मुखे वदतह ते वदतह एते वदतह एते मुखे वदतह बहुवचनम, पुल्लिंगम, बालकाह लिखंती, ते लिखंती, एते लिखंती, एते बालकाह लिखंती, स्त्रीलिंगम, बालिकाह नृत्यंती, ताह नृत्यंती, एताह नृत्यंती, एताह बालिकाह नृत्यंती, नपुन्सक लिंगम नेत्रानी पश्यंती तानी पश्यंती एतानी पश्यंती एतानी नेत्रानी पश्यंती दीपाह ज्वलंती ते ज्वलंती एते ज्वलंती एते दीपाह ज्वलंती अजाह चरंती ताह चरंती एताह अजाह चरंती पुष्पानी संती तानी संती, एतानी संती, एतानी पुष्पानी संती